Transport of sperms in human. First the contents: seminiferous tubules, rete testis and epididymis, duct deferens and ampulla, seminal vesicle, prostate gland, bulbourethral gland and the semen. So first the seminiferous tubules. Students, basically हम यहाँ ये डिस्कस करने जा रहे हैं कि sperms जो है जब टेस्टिस के अंदर प्रोड्यूस हो रहे हैं, how they are transported, how they are stored, कि उसकी for the time being storage कैसी होगी, sperms को अलाइव कैसे रखा जाएगा, क्योंकि अगर sperms हैं और वो प्रॉपर मोटाइल नहीं है, एक्टिव नहीं है, तो it means कि वो फर्टिलाइजेशन नहीं कर सकेगा और उस फिर आगे जब फर्टिलाइजेशन नहीं होगी तो इसका मतलब यंग वन आगे प्रोड्यूस नहीं हो सकता है। इसलिए जो sperms हैं they are properly protected, उनके डिफरेंट स्ट्रक्चर्स के अंदर जब वो मूव करते हैं तो उनको नरिशमेंट प्रोवाइड की जाती है। इसके अलावा उनको जब स्पेसिफिक सिक्रीशंस है, लिक्विड मीडिया है, पीएच मेंटेन रखी जाती है ताकि वो एक्टिव रहें। तो सबसे पहला जो स्ट्रक्चर सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स का बेसिक फंक्शन तो स्पर्म प्रोडक्शन है, क्योंकि इसके अंदर स्पर्मेटोजेनिक सेल्स पाए जाते हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट, स्पर्मेटोजेनिक सेल्स के अलावा सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स के अंदर सस्टेंटिकुलर सेल्स हैं। सस्टेंटिकुलर सेल्स ने वो फूड प्रोवाइड करना, न्यूरिशमेंट प्रोवाइड करनी है जो sperms इंटेक करेंगे and they will remain active, वो जो है वो एक्टिव होंगे। इसके अलावा फ्लूइड है, फ्लूइड वो लिक्विड मीडियम है जिसके अंदर स्पर्म क्या कर सकेगा, फ्लो कर सकेगा, मोटाइल होगा, मूव कर सकेगा। रेटी टेस्टिस एंड एपिडाइडमिस। अब अगर हम देखें तो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल से जब स्पर्म प्रोड्यूस होंगे they will move to the next portion. Next जो पोर्शन है वो है रेटी टेस्टिस है। रेटी टेस्टिस है नेटवर्क ऑफ ट्यूब्यूल्स हैं, यहाँ से sperms मूव करते हुए रेटी टेस्टिस के अंदर से मूव करते हुए अल्टीमेटली एपिडाइडमिस में पहुंच जाते हैं। एपिडाइडमिस एक कॉइल्ड ट्यूब्यूल्स हैं, डायलेटेड है, कॉइल्ड है। तो sperms इनिशियली जो प्रोड्यूस होंगे they will be stored in the epididymis. तो एपिडाइडमिस का बेसिक फंक्शन क्या होगा? For the storage of sperm for the time being, कुछ टाइम के लिए sperms को जो है वो स्टोर करना, वहाँ जो उसको रखना होगा। अब नेक्स्ट वन, एपिडाइडमिस से अगला जो स्ट्रक्चर है वो हमारे पास है वास डेफरेंस है। अच्छा, जो ट्यूबुलर पोर्शंस हैं they have ability to contract. इसमें जो मस्कुलर कंट्रैक्शन जो है वो होगी, उससे क्या होगा कि आहिस्ता sperm जो है वो उनको आगे की तरफ जो है वो मूव किया जाएगा। तो sperm जो हैं वो अल्टीमेटली मूव करेंगे from epididymis to the vas deferens. Vas deferens basically ये टेस्टिस, एपिडाइडमिस तो टेस्टिस के बिल्कुल साथ अटैच होता है, तो वास डेफरेंस वो ट्यूब है जो टेस्टिस से ऊपर की तरफ मूव कर रही होती है, और यहाँ से तो वास डेफरेंस के अंदर से sperms मूव करते हुए आगे स्वॉलन पोर्शन आ जाएगा वास डेफरेंस का, that is called ampulla. Ampulla के अंदर sperms को स्टोर किया जाएगा टिल एजैकुलेशन। जब तक एजैकुलेशन नहीं होती sperms को वहीं क्या किया जाएगा, स्टोर किया जाएगा।
अब एम्पुला के बिल्कुल साथ एक स्ट्रक्चर मौजूद है, that is called the seminal vesicle. Seminal vesicle वो फ्लूइड सिक्रेशन देगा जिसके अंदर विटामिन सी मौजूद हैं, प्रोस्टाग्लैंडिन्स मौजूद हैं, पीएच जब वो मेंटेन करने वाले बफर्स मौजूद हैं। तो सेमिनल वेसिकल का बेसिक फंक्शन क्या होगा कि sperms को न्यूरिशमेंट प्रोवाइड करना, उसको वो पीएच साथ यानी कि पूरे मीडियम के जो है मेंटेन रखना ताकि स्पर्म जो है एक्टिव रहें, और फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक के अंदर जाकर पीएच को ये इफेक्ट करते हैं। फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक की पीएच को ये न्यूट्रलाइज करती है सिक्रीशन किसकी, सेमिनल वेसिकल्स की। प्रोस्टेट ग्लैंड्स, प्रोस्टेट ग्लैंड्स का बेसिक फंक्शन जो होगा इससे एंजाइमेटिक सिक्रीशंस आती हैं और इसके अलावा कुछ कोलेस्ट्रोल्स हैं या फिर बफरिंग साल्ट्स वगैरह जो होंगे, तो ये बफर्स जो होंगे जितने भी, ये ड्यूरिंग साल्ट्स इनका बेसिक इंपॉर्टेंट रोल क्या आता है कि ये पीएच को मेंटेन करते हैं, पीएच को एक ख़ास रेंज के अंदर लेकर आते हैं, क्योंकि जो फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट है उसकी पीएच जो है वो डिफरेंट होती है। Bulbourethral glands, bulbourethral glands का जो इंपॉर्टेंट फंक्शन है, they secrete the give the alkaline secretions. ये इसके जो सिक्रीशंस है उसमें अल्कलाइन सिक्रीशंस होती है जो एक्चुअली पीएच को रेज करती है, ठीक है। इसके अलावा इसका important function they they are for lubrication purpose, ये क्या करेंगे, लुब्रिकेशन का रोल प्ले करेंगे। सीमेन, अब जब अगर हम जितने भी देख लें for the time being sperms जो है वो स्टोर हो गए हैं कहाँ, अगर हम इसको दे एम्पुला के अंदर स्टोर है, ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ सिक्रीशन जो है फिर आगे इसमें शामिल हो रही हैं। अब ये जो सिक्रीशंस हैं, ऑल टाइप्स ऑफ सिक्रीशंस, चाहे उसमें न्यूट्रिशन न्यूट्रिएंट्स आ जाएंगे, उसके अंदर लुब्रिकेटिंग मटेरियल आ जाएगा, पीएच मेंटेनिंग मटेरियल आ जाएगा, sperms थेमसेल्व्स हैं, all these secretion they are collectively called as the semens. तो sperms जो हैं वो सीमेंस की फॉर्म में बॉडी से क्या किए जाएंगे, रिलीज़ किए जाएंगे, और पीनिस के अंदर वो स्पेसिफिक ट्यूब्यूल ट्यूब जिसके अंदर से sperms मूव करते हुए गुजरेंगे, that is called the urethra है। ह्यूमन के अंदर अगर हम बात करें तो विद इन, अगर हम स्पर्म प्रोडक्शन की वैसे बात करते हैं तो स्पर्म जो है अप्रॉक्सीमेटली इट इज़ ये थ्री टू फोर मंथ्स जो है वो रिक्वायर हैं एक स्पर्म को फॉर कंप्लीट मैचुरेशन प्रोसेस। अब लेकिन हमारे जो टेस्टिस के अंदर जो thousands of sperms per second बन रहे होते हैं, फॉर एवरी टाइम जब वो बन रहे हैं, तो वन इजैकुलेशन जो है it contains about 300 to 400 million sperms. अब this is a huge number. ये huge number of sperms basically इसलिए है to ensure the fertilization process, ताकि फर्टिलाइजेशन प्रोसेस को इंश्योर किया जा सके।